लगभग 20 घंटे पहले यहाँ पर स्टीवन कूपर ने एक ट्वीट डाला था जिसके अंदर उन्होंने मैसिव बर्न का जिक्र किया था, यानी Shiba Inu की बर्निंग का जिक्र किया था। और कितनी वर्थ थी वो थी पच्चीस हज़ार यूएस डॉलर की वर्थ के Shiba Inu token. आखिरकार ये क्यों बर्न करना चाहते हैं और क्या कुछ कारण है? तो गाइज यहाँ पर आपको तो पता है एक ये गेम लेके आ रहे हैं जिसका नाम है मिक्स्ड ड्राफ्ट, जो क्या चीज़ है, पहली ब्लॉकचेन गेम रहने वाली है। चलिए मैं इनके सीधा ही पेज पे चलता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखिए इनका जो मेन टारगेट है वो तो है वन लाख यूएस डॉलर के वर्थ के Shiba Inu token को बर्न करना, जब अपनी ये गेम इनकी आ जाएगी मिक्स्ड ड्राफ्ट। और इन्होंने इसके चार पार्ट में डिवाइड किए है पच्चीस पच्चीस हज़ार यूएस डॉलर्स के। तो अभी ये क्या कर रहे हैं, फंड इकट्ठा कर रहे हैं। अगर आप भी यहाँ पर फंड दे, देना चाहते हो तो आप दे सकते हो। तो फंड रेज कर रहे हैं ये ताकि हम गेमिंग के लिए बढ़ सकें यहाँ पर। तो बहुत ही अच्छी है। अब गेम की अगर बात करूँ भाई किस तरह की गेम रहने वाली है, तो इन्होंने यहाँ पर लिखा है साफ तौर पर जो गेम है वो रहने वाली है सिमिलर टू फुटबॉल फैंटेसी, यानी फुटबॉल फैंटेसी जैसी ये गेम रहने वाली है यहाँ पर। चलिए पूरे एक बार मैं आपको पढ़ के दिखा देता हूँ। Bigger entertainment is pleased to announce that the building of our first blockchain game mix draft. तो नाम तो आपको पता लगा था। अब म्यूजिक फैंटेसी लीग, देखिए यहाँ पर भी लिखे म्यूजिक फैंटेसी लीग और लोगो भी देख सकते हैं इसके म्यूजिक फैंटेसी लीग का, ठीक है। उसके बाद ये similar to music football fantasy जैसी यहाँ पर रहने वाली है गेम। अब क्या कुछ इसके बीच में, क्या लेवल रहेंगे क्या नहीं रहेंगे, लेकिन इनके मेन बात यहाँ पर कही गई है भाई इससे क्या होगा, जो गेम खेलेंगे उसके बाद जो पेमेंट उनको करनी होगी वो Shiba Inu token के रूप में पेमेंट करनी होगी, और साथ के साथ जो प्रॉफिट होगा उस गेम से तो उससे जो Shiba Inu token है वो बर्न किए जाएंगे, क्योंकि आपको तो पता है जितना भी प्रॉफिट होता है फिर से Shiba Inu token को बर्न करते हैं यहाँ पर। तो काफ़ी अच्छी बात है, यहाँ पर पच्चीस हज़ार Shiba Inu token, पच्चीस हज़ार डॉलर्स के Shiba Inu token को किया जाएगा बर्न अभी यहाँ पर ये फर्स्ट ब्लॉकचेन गेम के लिए, ठीक है। अभी इसका चार पार्ट में बताया मैंने, जैसे कि एक लाख के इन्होंने टोटल यहाँ पर एक लाख यूएस डॉलर के Shiba Inu को बर्न करना। नेक्स्ट यहाँ पर बात की है वाचर न्यूज़ ने एक आर्टिकल पब्लिश किया है भाई आपको कब Shiba Inu खरीदने हैं और कब बेचने हैं यहाँ पर, ठीक है। कब खरीदने आखिरकार Shiba Inu आपको यहाँ पर वाचर न्यूज़ के एक आर्टिकल के अकॉर्डिंग। अगर आप भी परचेज आउट करना चाहते हो तो वो यहाँ बता रहे हैं भाई कब खरीदने हैं। देखिए खरीदने से पहले मैं आपको एक बार मार्केट दिखा देता हूँ यहाँ पर, क्योंकि आज जो प्राइस है वो Shiba Inu के माइनस में, अभी माइनस के तीन परसेंट पे अभी Shiba Inu का प्राइस चल रहा है। और ये जो प्राइस था ये काफ़ी ज़्यादा डाउन चला गया था आज, क्योंकि मार्केट भी डाउन चली गई थी। अभी वो भी दिखाऊंगा। अभी मार्केट है ओवरऑल वन पॉइंट फोर्टी फाइव परसेंट से माइनस में है और Shiba Inu भी तीन परसेंट से माइनस में। और सुबह के टाइम जब मार्केट डाउन गए तो Shiba Inu भी बहुत डाउन चला गया था, फिर से रिकवर किया Shiba Inu ने। और अच्छी बात यह रहती है जब प्राइस माइनस में गया था ना उसके बाद ट्रेडिंग वॉल्यूम बढ़ चुका था। अभी तो ये साठ परसेंट चल रहा है प्लस के, क्योंकि प्राइस जब माइनस में जाता तो ज़्यादा से ज़्यादा बायर्स बाय करके रख लेते हैं ताकि प्राइस प्रॉफिट में हो, प्राइस प्लस में हो तो उनका प्रॉफिट हो सके। अब यहाँ पर जो वाचर न्यूज़ ने आर्टिकल पब्लिश किया उसमें बताया भाई इन्होंने कब खरीदने चाहिए Shiba Inu को। तो देखिए पूरा आर्टिकल में पहले तो इन्होंने 2021 का जिक्र किया भाई क्या कुछ रहा है 2021 के बीच में, क्या कुछ नहीं रहा है। इसी तरह से देखिए यहाँ पर अक्टूबर का मेन जिक्र किया, क्योंकि मेन अक्टूबर के बाद से थोड़ा सा राइज होना स्टार्ट हुआ था हमारा Shiba Inu का प्राइस में। उसके बाद यहाँ पर ग्राफ का भी जिक्र किया इन्होंने, मैं सीधा ही आपको ले चलता हूँ नीचे की तरफ। देखिए यहाँ पर इन्होंने साफ तौर पे लास्ट में ये लिखा है भाई इतने डॉलर का जब Shiba Inu हो जाएगा, यानी zero point zero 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 यानी फोर जीरो के बाद three four five five U S dollars के जब Shiba Inu हो जाएगा प्राइस, तब आप परचेज आउट कर सकते हो। ठीक है, अभी तो ये इंडियन करेंसी में दिखा रहा है, वैसे अगर मैं इसको डॉलर्स में कन्वर्ट करूँ तो प्राइस हमारा हो रहा है इस टाइम पे ये चार जीरो तो एज इट इज़ है, लास्ट में यहाँ पर ट्वेंटी एट है। ठीक है, हमारा प्राइस तो जब थर्टी फोर पे चला जाएगा तब आप परचेज आउट कर सकते हो इनके अकॉर्डिंग। ठीक है, तो अब जिन्होंने परचेज आउट करने कर लो, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग अगर मानो तो भाई परचेज कब करने, तो आप ये देखो भाई कब माइनस में जा रहा है प्राइस, ज़्यादा से ज़्यादा सात या आठ परसेंट कम माइनस में जा रहा है, जैसे आज सुबह का टाइम था तब आप परचेज आउट कर लेते। और इसी करके यह दूसरा में वे आपको यहाँ से देख ले करो, जैसे आपको यहाँ से नहीं पता लगे, देखो कॉइन मार्केट कैप ऐप, ठीक है, इस ऐप को भी खोल सकते हो या फिर वेबसाइट पे भी आ सकते हो डायरेक्ट। तो आपको क्या करना है, सीधा यहाँ पर आना, नीचे ट्रेडिंग वॉल्यूम शो करता है, जैसे अभी साठ परसेंट ट्रेडिंग वॉल्यूम चल रहा है। जब यहाँ पर आपको प्लस हो तो वो दिखे ना ट्रेडिंग वॉल्यूम भाई अब तो बढ़ता चला जा रहा है, साठ सत्तर अस्सी सौ डेढ़ सौ पार हो गया, तो आपको परचेज कर लेने हैं, क्योंकि उस टाइम बहुत सारे बायर्स बहुत सारे इन्वेस्टर्स आए होते हैं। जैसे आज सुबह के टाइम हमें देखने को मिलता है जब प्राइस काफ़ी ज़्यादा डाउन चला गया था। ठीक है, देख सकते हैं आप प्राइस में यहाँ पर जब डाउन चला गया था प्राइस, ये देखिए, क्योंकि मार्केट भी डाउन चली गई थी सुबह। चले नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं कोइन गीगो की एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग एशिया के लास्ट वीक में भाई कितने नंबर पे हमारा Shiba Inu रहा है, कितने पे नहीं रहे। कल की मैंने जो रिपोर्ट दिखाई थी वो यूएसए की रिपोर्ट थी और फर्स्ट वीक की थी, फर्स्ट जनवरी के फर्स्ट वीक की। तो उस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग तो हमारा वहाँ पर था आठवें नंबर पे यूएसए में, और एशिया के अकॉर्डिंग हमारा लाई करता है नाइन्थ रैंक पे, Shiba Inu नाइन्थ रैंक पे 16 बिलियन मार्केट कैप के साथ। अब ये नाइन्थ रैंक पे क्यों लाई कर रहा है, हो सकता है क्योंकि प्राइस में अप डाउन अप डाउन रहती है, और साथ के साथ मैंने कल भी बताया था भाई इसमें ना काफ़ी चीज़ें देखते हैं, ये वॉल्यूम में भी, ट्रेडिंग में भी, सर्कुलेटिंग सप्लाई भी, टोटल सप्लाई भी, मतलब बहुत चीज़ें देख के फिर ये बनाते हैं टॉप टेन कॉइन की लिस्ट यहाँ पर। लेकिन मेन है टॉप टेन के बीच में जगह बनाई है तो बहुत ही अच्छी चीज़ है वो। तो गाइज़ यही था इस वीडियो के बीच में। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दो, चैनल को कर लो सब्सक्राइब और कमेंट करके जरूर बताना भाई आपको क्या लगता है कब तक प्राइस बढ़ जाएगा। Thank you guys.